जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि आज हम उन प्लांट्स के बारे में बात करेंगे जो mansahari plant होते हैं। जी हाँ, पौधे भी शाकाहारी और mansahari होते हैं। कुछ विशेष प्रकार के पौधे कीट पतंगों का शिकार करते हैं और ऐसे पौधे कीट बच्ची, शिकारी पौधे या mansahari पौधे के नाम से जाने जाते हैं। ये पौधे कई बार हमें रहस्यमयी लगते हैं और कई फिल्मों में इन्हें बहुत ही खतरनाक भी दिखाया जाता है। आज हम आपको ऐसे ही कीट बच्ची पौधों के नाम और उनके बारे में जानकारी देंगे। आपके दिमाग में यह ज़रूर आया होगा कि जब बाकी अन्य पौधे मिट्टी, पानी और सूरज की रोशनी से अपना भोजन बना लेते हैं तो इन पौधों को कीड़े खाने की आवश्यकता क्यों पड़ती है। दरअसल पौधों को अपना विकास करने के लिए प्रोटीन की आवश्यकता पड़ती है और इसे प्राप्त करने के लिए पौधों को नाइट्रोजन मिलना चाहिए। इस प्रकार के पौधे उस स्थान पर पाए जाते हैं जहां नाइट्रोजन की कमी होती है और इस कमी को पूरा करने के लिए इन इन्हें अपने नज़दीक आने वाले कीट पतंगों का भक्षण करना पड़ता है। इन mansahari पौधों में कीटों को फंसाकर उनका भोजन बनाने की एक विशेष प्रणाली होती है जो कि पूरी तरह से प्राकृतिक संरचनाओं से बने होते हैं। ये कीट बच्ची पौधे अपने शिकार को पकड़ते हैं और उनमें से पोषक तत्व को अवशोषित कर लेते हैं। इनके अंदर विशेष पाचक द्रव्य का रिसाव होता है जो इन्हें पचाने का काम करता है। तो आइए जानते हैं कुछ ऐसे कीट बच्ची पौधों के नाम और उनके बारे में जानकारी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हो सके तो लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। जिनमें से नंबर फर्स्ट प्लांट है पिचर प्लांट। इस पौधे की पत्तियां किसी घड़े या सुराई की तरह होती हैं जिसके मुंह पर ढक्कन की तरह एक पत्ती लगी होती है। कीड़ों को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए इनके अंदर मीठे स्वाद वाला मकरंद निकलता है जिसके लालच में कीट पतंगे इसके अंदर चले जाते हैं और वहां उपस्थित तरल की वजह से फिसल कर इसकी तली में गिर जाते हैं। इसके तल में एक विशेष प्रकार का पाचक द्रव्य पाया जाता है जो कि अपने शिकार को पचाने का काम करता है। इस mansahari पौधे का वानस्पतिक नाम है नेफेंथियस खासियाना। नेक्स्ट प्लांट है सनड्यू। इस पौधे का वानस्पतिक नाम है ड्रोसेरा। इस पौधे की पत्तियां रेशेदार होती हैं और इनकी नोक पर पानी की बूंदों की तरह द्रव्य निकलता है जो कि सूरज की रोशनी में चमकता है, जिसमें कीड़े जिससे कीड़े अपनी ओर आकर्षित करते हैं और जैसे ही कीड़ा उन बूंदों को छूता है वह उससे चिपक जाता है। दरअसल वह तरल द्रव्य अत्यंत चिपचिपा होता है और कीड़ों को चिपका लेता है। कीड़ों के चिपकने पर और उनके छटपटाने से इनके आसपास के रेशे इन्हें जकड़ लेते हैं। शिकार के शरीर से जो पोषक तत्व को अवशोषित करने के बाद रेशे वापस अपनी अवस्था में आ जाते हैं और कीड़े मर जाते हैं। नेक्स्ट प्लांट है Venus fly trap. Venus fly trap नाम के इस पौधे की पत्तियाँ दो भागों में बटी होती हैं और जब कोई कीड़ा इनके बीच आ जाता है तो यह किसी दरवाजे की तरह बंद हो जाता है और कीड़े को कैद कर मार डालता है। दरअसल इनकी पत्तियों की सतह पर बालों की तरह कुछ रेशे होते हैं जो कि बहुत ही संवेदनशील होते हैं और किसी के संपर्क में आने पर वह तुरंत ही किसी दरवाजे के कब्जे की तरह बंद हो जाते हैं। कीड़ों को पूरी तरह पचा लेने के बाद ये पत्ते वापस खुल जाते हैं और नए शिकार का इंतजार करते हैं। यह काफ़ी बड़े कीड़ों को भी खा लेता है। नेक्स्ट प्लांट है कोबरा लिली। इस पौधे का नाम कोबरा लिली इसलिए रखा जाता है क्योंकि इसकी पत्तियाँ घुमावदार और सांप के फन की तरह होती हैं। यह पौधा बहुत ही धीमी गति से बढ़ता है। इसके फूल लाल और भूरे रंग के होते हैं। इनकी पत्तियाँ किसी ट्यूब की तरह खोखली होती हैं और इसके ट्यूब में कीड़े फंस जाते हैं। यह पौधा ज़्यादातर मक्खियाँ, ततैया आदि को अपना शिकार बनाती हैं। यदि पौधा अधिक परिपक्व है तो यह बड़े कीड़ों को भी अपना भोजन बना सकती हैं। नेक्स्ट प्लांट है सारासीनिया। सारासीनिया नाम का यह mansahari plant भी घटपर्णी की श्रेणी में आता है। इसकी पत्तियाँ भी सुराईनुमा होती हैं और उन पर ढक्कन की तरह एक पत्ती लगी होती है। इसके अंदर तरल द्रव्यों में कीटों को फंसाकर उनका भक्षण कर लेती हैं। ट्यूब के आकार के पत्तों के बीच कीड़ों के गिरने पर उनके बचने की कोई उम्मीद नहीं होती है। जब भी कीड़ा बाहर निकलने की कोशिश करता है तो सुराई के अंदर मुड़े हुए बाल उसे वापस नीचे धकेल देते हैं। इसलिए वहाँ से बाहर निकल पाना किसी भी कीड़े के लिए बहुत ही मुश्किल का काम है। तो ये कुछ प्लांट्स थे जो मांस खाते हैं, छोटे-मोटे कीड़े मकोड़ों को खाते हैं। तो ये आपको प्लांट कैसे लगे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, हो सके तो इसको शेयर कर दीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।